दूसरा प्रश्न है, क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? यदि नहीं तो एक ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदाहरण दीजिए जो एक परिमेय संख्या है। तो इसका उत्तर है नहीं, धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय नहीं होते हैं, क्योंकि रूट चार एक चार एक धनात्मक पूर्णांक है तो इसका वर्गमूल हमने निकाला तो दो आया, तो दो क्या है, एक परिमेय संख्या है, क्योंकि दो के बटे में हम एक लिख सकते हैं और दो बटे एक एक परिमेय संख्या होती है, तो इस प्रकार से इसका उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि दिखाइए कि संख्या रेखा पर रूट पाँच को किस प्रकार निरूपित किया जा सकता है। संख्या रेखा पर अपने को अंडर रूट पाँच को दर्शाना है, जैसे एक दो तीन चार पाँच को तो हम दिख-, दिखा ही सकते हैं पूर्ण अंक को तो, लेकिन रूट के अंदर जो संख्या होती है उसको किस प्रकार से दर्शा सकते हैं वह हमें इस प्रश्न के उत्तर में बताना है। अंडर रूट पाँच का संख्या रेखा पर निरूपण, इसके लिए हम एक संख्या रेखा इस प्रकार से एक संख्या रेखा बनाएंगे। इसमें बीच में हम जीरो रखेंगे, फिर इधर एक दो और इस प्रकार से आगे हम इसमें तीन बता देंगे और इसके दूसरी साइड पे माइनस वाली संख्याएं हम इसमें बता देंगे। इस प्रकार से संख्या रेखा बतानी है। अब इसमें रूट पाँच का संख्या रेखा पर हम निरूपण करेंगे तो इसके लिए आपको एक पाइथागोरस प्रमेय होती है, वह प्रमेय याद होनी चाहिए। इसका उपयोग कैसे होगा, इसमें होता है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। मतलब माना कि अगर कोई जैसे त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज होता है ना, तो इसमें अगर आपको कोई भी दो भुजाओं की लंबाई मालूम है, जैसे ए, बी और सी, इन तीनों भुजाओं में से कोई भी दो भुजाओं की लंबाई अगर आपको मालूम है तो तीसरी भुजा की लंबाई इस पाइथागोरस प्रमेय के आधार पर निकाली जा सकती है। तो अपने को रूट पाँच लाना है। रूट पाँच हम कैसे लाएंगे कि मैंने जीरो से शुरू किया, जीरो को मैंने ए मान लिया और जीरो से मैंने दो इकाई का एक रेखाखंड खींचा, दो इकाई यानी कि एक से दो, तो ए से मैं बी पर चला गया, तो ये मेरी कितनी हो गई, दो इकाई हो गई है। और यहाँ से मैंने बी से ऊपर की ओर एक इकाई का एक लंब डाला जो कहाँ तक पहुंचा, सी तक, और फिर ए से मैंने सी को मिला दिया। तो पाइथागोरस प्रमेय में मैं जैसे ही मान रखूंगा तो मेरे पास में ए से बी यानी कि ये शून्य से दो तक दो इकाई है, यानी कि आधार की वैल्यू मेरे पास में कितनी है, ये जो पाइथागोरस प्रमेय है इसमें हम मान रखेंगे। कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब कितना है, एक है, तो एक का स्क्वायर, और आधार कितना है, दो है, तो दो का स्क्वायर। तो यहाँ पर एक का स्क्वायर एक आता है, दो का स्क्वायर चार आता है। इधर हम कर्ण का स्क्वायर इसको ऐसा कैसा लिखेंगे और यहाँ पे मैं कर्ण लिखूंगा, और क्योंकि यहाँ पर पाँच आएगा ना तो इधर का जैसे ही वर्ग हटेगा तो पाँच के लग जाएगा रूट पाँच, तो ये रूट पाँच हो गया। तो ये यहाँ का जो कर्ण कितना आ गया वो आ गया है रूट पाँच। तो अब हम यहाँ पर एक प्रकार लेंगे और प्रकार की यहाँ से शून्य से सी बिंदु तक का एक प्रकार लेके उसको प्रकार को काटेंगे तो प्रकार इस प्रकार से कटता हुआ जो है इस प्रकार से इस बिंदु पर आकर टच करेगा। तो संख्या रेखा पर इस प्रकार ने की रेखा ने जिस बिंदु पर काटा वही बिंदु अपना कौन सा हो जाएगा, रूट पाँच हो जाएगा। तो संख्या रेखा पर इस प्रकार से रूट पाँच का निरूपण हम कर सकते हैं।